हेलो दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन railway recruitment 2022 के बारे में, जिसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। साथ ही साथ आवेदन भी शुरू हो गए हैं। ऑल इंडिया जॉब होने वाली है। मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं age limit, salary, syllabus, exam pattern और कौन से कैंडिडेट के लिए कितने पदों में वैकेंसी दी गई है और कौन से कैंडिडेट के लिए कितने वर्ष की छूट दी गई है, एप्लीकेशन फ़ीस क्या लगने वाली है, एग्ज़ाम सेंटर आपका क्या होने वाला है, स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी को देने वाले हैं। तो यदि आप इस जॉब से जुड़ी पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, तभी आपके सारे डाउट क्लियर हो पाएंगे। साल 2022 में आने वाली सभी भर्तियों का नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। इस वीडियो में हम ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, तभी आपके सारे डाउट क्लियर हो पाएंगे। ऑर्गेनाइजेशन नेम की बात करें, eastern railway railway recruitment cell के द्वारा वैकेंसी निकाली गई है। नेम ऑफ the post की बात करें, अप्रेंटिसशिप के लिए वैकेंसी भी निकाली गई है और eighth tenth ITI pass candidate सभी के लिए वैकेंसी निकाली गई है। नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें, 3115 पदों में ये वैकेंसी निकाली गई है। एप्लीकेशन मोड की बात करें, ऑनलाइन तरीके से आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। जो आपकी जॉब लोकेशन रहेगी ऑल इंडिया दिया गया है, यानी कि आप भारत के किसी भी राज्य से हैं आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। एलिजिबिलिटी क्वालिफिकेशन की बात करें, eighth tenth pass ITI candidate इस भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। एज लिमिट की बात करें, 15 से 24 वर्ष रखी गई है, तो यदि आपकी आयु 15 से 24 वर्ष है तो आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। एज रिलैक्सेशन की बात करें, S C S T candidate के लिए 5 वर्ष की छूट दी गई है, ओबीसी कैंडिडेट के लिए 3 वर्ष की छूट दी गई है। सिलेक्शन मोड की बात करें, ऑन सर्विस बेस आपका जो जॉब हो लगने वाली है। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए 100 रुपये फीस लगने वाली है। SC ST female candidate and all category female candidate के लिए ये फीस बिल्कुल फ्री होने वाली है। अब बात कर लेते हैं स्टार्टिंग डेट की, तो 30/9/2022 से इसके ऑनलाइन आवेदन शुरू हो गए हैं। लास्ट डेट की बात करें, 29/10/2022 बताई गई है। चलिए अब बात कर लेते हैं वैकेंसीज डिटेल की। तो name of division and number of vacancy यहाँ पे दिया गया है। हावड़ा डिवीज़न के लिए 659 पदों में वैकेंसी दी गई है। तिल्लोह वर्कशॉप के लिए 612 पदों में वैकेंसी निकाली गई है। यहाँ पे आप वीडियो को पॉज करके स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी ले सकते हैं। मालदा डिवीज़न के लिए 138 पदों में वैकेंसी दी गई है। जमालपुर वर्कशॉप के लिए 667 पदों में वैकेंसी दी गई है। टोटल मिलाकर के 3115 पदों में ये वैकेंसी निकाली गई है।
अब हम बात कर लेते एलिजिबिलिटी की। तो सिंपली आपने टेंथ पास रख कर रखा है, फिर टेंथ प्लस टू I T I है तो आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। आपकी जो परसेंट है पचास परसेंट प्लस होना चाहिए, तभी आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। अब बात कर लेते हैं class N C V T S C V T के बारे में। तो वेल्दार गैस एंड इलेक्ट्रिक के लिए वैकेंसी निकाली गई है। Sheet metal workshop, lineman, wireman, carpenter, painter के लिए दोस्तों वैकेंसी दी गई है। वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपके काम की लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि जॉब से जुड़ी डेली नई नई अपडेट आपके लिए लाते रहते हैं। वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। तो स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी दी गई है, वीडियो को पॉज करके आप सारी जानकारी ले सकते हैं। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए नोटिफिकेशन के साथ।